नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम दीपक बागला है और अभी हमने हाल ही में भारत का भूगोल शुरू किया है, तो इसी क्रम में आगे बढ़ते हैं। देखिए, हमने पढ़ा था कि जो साढ़े बयासी डिग्री, जो साढ़े बयासी डिग्री पूर्वी देशांतर रेखा है, साढ़े बयासी डिग्री जो पूर्वी देशांतर रेखा है, जहाँ से भारत का मानक समय लिया गया, वो कहाँ पर है? रिप्लाई कीजिए ज़रा। यस, वो कहाँ पर है? हाँ जी, बिल्कुल सही, मिर्ज़ापुर। मिर्ज़ापुर आपने बिल्कुल सही पकड़ा। अच्छा, मिर्ज़ापुर में कहाँ पर फेमस जगह बताइए। Yes, very good. देखिए, मिर्ज़ापुर हमने आपको दिखाया था और मिर्ज़ापुर ये है, ये ओके, इलाहाबाद के पास है। अब प्रश्न कई बार थोड़ा गहराई से पूछते हैं और ये पूछते हैं कि साढ़े बयासी डिग्री पूर्वी देशांतर रेखा निम्न में से कितने राज्यों से गुजरती है, ठीक है, या किससे नहीं गुजरती, ठीक है, या किन किन से गुजरती है। तो आप अगर एक बार समझ लेंगे तो कैसे भी घुमाकर क्वेश्चन पूछ ले, आप आंसर दे देंगे। तो देखिए, जो साढ़े बयासी पूर्वी देशांतर रेखा है वो आई मिर्ज़ापुर, और मिर्ज़ापुर के बाद कहाँ आएगी? मध्य प्रदेश, और मध्य प्रदेश के बाद आएगी छत्तीसगढ़, ओके, और छत्तीसगढ़ के बाद ये टच होगी उड़ीसा, उड़ीसा टच होती है, और उसके बाद आएगी आंध्र प्रदेश। तो कितने राज्यों से टच हुई? यस, उत्तर प्रदेश एक, और मध्य प्रदेश दो, तीन, चार, उड़ीसा चार और ये पाँच। तो कहानी समझ में आ रही है? अब देखिए, वो अगर परीक्षा में आया तो क्या ऑप्शन होगा, किससे नहीं गुजरती? तो उड़े ऑप्शन दिया जाएगा उड़ीसा। देखिए, हम लोग पढ़ते हैं, मेहनत भी करते हैं, लेकिन प्रश्न क्लियर हो ना होने की वजह से, जो बारीकियाँ हैं वो क्लियर ना होने की वजह से वहाँ परीक्षा में क्या होते हैं, कंफ्यूज हो जाते हैं और हमारा प्रश्न मेहनत करने के बावजूद गलत हो जाता है। तो हमें बारीकियाँ देखनी है। तो बारीकी कहाँ आएगी? देखिए, मध्य प्रदेश से भी कंफर्म है और उड़ीसा से भी कंफर्म है, तो आपको ये बात अच्छे से समझ लेनी है, ओके। तो बात समझ में आ गई। पूर्वी देशांतर रेखा साढ़े बयासी कितने राज्यों से? यस, पाँच से। आगे बढ़ते हैं। देखिए, अब बात करते हैं कर्क रेखा की। देखिए, चलिए यहीं देख लेते हैं कर्क रेखा। देखिए, तो कर्क रेखा देखिए यहाँ से गुजर रही है, ये, ये कर्क रेखा आई तो गुजरात तो कंफर्म है, गुजरात में तो कोई डाउट ही नहीं है। अब डाउट फंसेंगे कहाँ? ये फंसेंगे राजस्थान, क्योंकि राजस्थान बड़े ही किनारे से टच हो रही है। तो राजस्थान याद रखना, राजस्थान से गुजरनी है, राजस्थान आपको याद रखना है, बिल्कुल कंफर्म गुजरती है राजस्थान से। तो गुजरात तो ठीक है, मध्य प्रदेश के मध्य से गुजरती है, ठीक है जी, ओके डन। और एक राजधानी से, एक राज्य की राजधानी से ये गुजरती है, और मध्य प्रदेश से गुजरेगी तो छत्तीसगढ़ से भी, मध्य प्रदेश छत्तीसगढ़ से अलग हुआ है।
और लगभग ठीक है उसके बराबर में ही है। और एक राज्य की राजधानी से गुजरती है और उसका नाम है रांची। तो जब रांची से गुजरेगी इसका मतलब झारखंड से भी गुजरेगी। ओके, तो ये याद रखना है, रांची वाला पोर्शन ये याद रखना है, रांची से गुजरती है एकमात्र राजधानी से। और पश्चिम बंगाल तो इसमें कंफर्म है, क्योंकि पश्चिम बंगाल ऊपर से लेकर देखिए आप देखें तो यहाँ से लेकर यहाँ इतनी लंबाई में फैला हुआ है, तो पश्चिम बंगाल से भी। तो कितना हो गया, एक कंफर्म, दो राजस्थान याद रखना है हंड्रेड परसेंट गुजरती है, दो मध्य प्रदेश तीन, छत्तीसगढ़ चार, रांची से पाँच, पश्चिम बंगाल से भी गुजरेगी छः। अगर आपने एक सामान्य अध्ययन किया है भारत का, जो पहली वीडियो में हमने डिस्कस किया था, तो आपको ये सब बातें बड़ी आसानी से समझ आ जाएगी। उसके बाद बचे नॉर्थ ईस्ट के यानी कि उत्तर पूर्व के दो राज्य। तो ध्यान दीजिए जो दो नीचे लटके हुए हैं, यानी कि कौन सा, यस त्रिपुरा, त्रिपुरा, त्रिपुरा से भी गुजरेगी और उसके बाद ये मिजोरम से भी गुजरेगी। तो दो राज्य इधर हो गए, ओके, और छह राज्य इधर हो गए, तो छह राज्य इधर हो गए, छह राज्य। तो छः प्लस दो, इसका मतलब कितने राज्यों से गुजरती है बताइए ज़रा। यस, ये गुजरती है आठ राज्यों से। कितने राज्यों से? हाँ जी, आठ राज्यों से। तो आप एक दो बार इसको देख लेना, ये कंफर्म हो जाएगा। आप आगे बढ़ते हैं। देखिए जो पृथ्वी की चुंबकीय रेखा है, पृथ्वी की एक जो पृथ्वी की चुंबकीय विषुवत रेखा है वो दक्षिण भारत से गुजरती है। पृथ्वी की चुंबकीय विषुवत रेखा दक्षिण भारत से गुजरती है और कहाँ से गुजरेगी बताइए जरा। यस, त्रिवेंद्रम, त्रिवेंद्रम या तिरुवनंतपुरम। ओके, बात समझ में आ रही है। ये, ये रहा आपका तिरुवनंतपुरम, यानी कि केरल की कैपिटल से, यानी कि यहाँ से, ये यहाँ से। तो ये भी प्रश्न कई बार पूछ लेते हैं, तो उसको भी देख लेते हैं। ओके, अब बात करते हैं उत्तर प्रदेश। देखिए अगर पूछा जाए आपसे कि सर्वाधिक सीमाएँ बनाने वाला राज्य कौन सा है, ठीक है जी, उत्तर प्रदेश है कंफर्म। कितने राज्यों से बनाता है? बिल्कुल सही जी, आठ राज्यों से सीमा बनाता है। ओके, अब समझ लेते हैं जरा, समझ कर देखिए उत्तराखंड से बनाता है, ठीक है जी, उत्तराखंड से। उत्तराखंड के बाद किससे बनाएगा? हिमाचल प्रदेश से थोड़ी सी सीमा बनाएगा और उसके बाद दिल्ली से बनाएगा।
और इसके नीचे दो हैं, राजस्थान और मध्य प्रदेश, तो दो इससे बनाएगा। ओके, फिर किससे बनाएगा? छत्तीसगढ़। यहाँ मैक्सिमम जगह जहाँ पे मध्य प्रदेश है वहाँ छत्तीसगढ़ स्वाभाविक है ही है। ओके, लेकिन हम भी फिर भी समझते हैं। ओके, तो छत्तीसगढ़ के बाद झारखंड से और झारखंड के बाद बिहार से। तो अगर आप मोटा मोटा देखें, देखिए तो तीन राज्य तो ये हैं, इधर तीन ये हैं, ओके, और तीन ये हैं और नीचे दो हैं। ओके, तो ये टोटल हो गए कितने राज्य बताइए ज़रा। यस, तो जो उत्तर प्रदेश है सबसे लंबी सीमा बनाता है और कितने राज्यों से? आठ से। तीन उत्तराखंड, उत्तराखंड, हिमाचल प्रदेश, हरियाणा, राजस्थान, मध्य प्रदेश और तीन इधर छत्तीसगढ़, झारखंड और बिहार। ओके, और एक दिल्ली से भी अगर यूनियन टेरिटोरी पूछा जाए तो दिल्ली से भी सीमा बनाता है। ओके जी, आगे बढ़ते हैं। देखिए एक ये भी पूछा जाता है कि सबसे लंबी तटीय रेखा कौन सा राज्य बनाता है। देखिए तो सबसे लंबी तटीय रेखा हमें पता है, तटीय रेखा हमारा बनाएगा गुजरात। याद कर लीजिए इसको अच्छे से, परीक्षा में आता है, पूछा जाता है। और अगर हम मोटा-मोटा याद करें तो लगभग ये 1600 किलोमीटर की इसकी तटीय रेखा है। मोटा-मोटा याद कर लीजिए आप, 1600 एग्जैक्टली 1663 है, लेकिन आप मोटा-मोटा याद आराम से याद हो जाएगा। ओके, क्योंकि डाटा बहुत ज़्यादा हो जाता है याद करने के लिए, तो 1600 भी याद रख लेंगे तो आपका आंसर सही हो जाएगा। तो सबसे लंबी तटीय रेखा किसकी, रिप्लाई कीजिए। यस, देखिए रिप्लाई आपको करना है, रिप्लाई करते रहेंगे तो आपको स्ट्रोंग होगा। ओके, और आपका इंटरेक्शन भी बनेगा और मज़ा भी आएगा। ओके, अब देखिए अगर मैं पूछूं भारत से कितने राज्य जो हैं तटीय सीमाएं हैं जिनकी, कितने राज्यों की, तो ये हम पहले चैप्टर में डिस्कस कर चुके हैं राज्य, तो अब ये आप खुद देख कर बताना। ओके, राज्यों की बात कर रहे हैं, यूनियन टेरिटोरी की बात नहीं कर रहे। तो कुल मिलाकर अगर देखा जाए तो नौ राज्य जो हैं, नौ राज्य, नौ स्टेट्स जो हैं तटीय रेखा इनकी है। ओके, तो आप इसको अपने आप देखना, आपकी समझ विकसित होगी। देखिए एक देखते हैं बांग्लादेश। बांग्लादेश से प्रश्न आता है, तो बांग्लादेश को थोड़ा और बड़ा करें क्या, छोटा लग रहा होगा शायद आपको, बड़ा कर लेते हैं थोड़ा और, ठीक है जी। ये बांग्लादेश जूम हो गया, क्लियरिटी थोड़ी और आ जाएगी। ओके जी, देखिए बांग्लादेश किन किन राज्यों से सीमा बनाता है।
ये देख लेते हैं, ये पूछते हैं। देखिए पश्चिम बंगाल तो कंफर्म है क्योंकि इसी से एक समय इसी का एक भाग था, ठीक है। 1900 जो था 1905 में जब बंगाल विभाजन हुआ तो एक्चुअली इसी का हुआ, ये पूरा बंगाल था और इसको पूर्वी बंगाल पश्चिम बंगाल बना दिया, और 1947 में ये पाकिस्तान बना दिया, पूर्वी पाकिस्तान, और 1971 में ये बना बांग्लादेश। ओके, तो देखिए दो एक इधर तो पश्चिम बंगाल है, इससे तो कंफर्म है, याद करने की ज़रूरत नहीं। देखिए मैक्सिमम जो ये एरिया है ये पूरा का पूरा क्या था, असम था, असम से ही ये अलग अलग राज्य बने हैं। ओके, तो दूसरा है असम, पश्चिम बंगाल के बाद क्या याद करना है, दूसरा असम, तो दो हो गए। उसके बाद है मेघालय तीन, और ये हमारा है त्रिपुरा, चारों तरफ बांग्लादेश है इसके, तीनों तरफ बांग्लादेश। ओके, तो एक बांग्लादेश, दो असम, तीन मेघालय और चार त्रिपुरा। तो हमें जो याद रखना है मेघालय और त्रिपुरा याद रखना है बस। ओके, तो कुल मिलाकर भारत के चार राज्य बांग्लादेश से सीमा बनाते हैं। अब बांग्लादेश देख लिया तो म्यन्मार को भी निपटा देते हैं। देखिए अगर म्यन्मार से पूछे भारत के कितने राज्य, या ये पूछा कौन कौन सा राज्य ऐसा है जो बांग्लादेश से भी सीमा बनाता है और म्यन्मार से भी सीमा बनाता है, तो वो अगर आप देखें, देखिए ये इधर बांग्लादेश से सीमा बना रहा है और इधर ये म्यन्मार से, तो वो है मिजोरम। आप इसको याद कर लेना, very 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 important. Mizoram Bangladesh से भी सीमा बनाता है, म्यन्मार से भी सीमा बनाता है। अब प्रश्न ये आता है कि म्यन्मार से कितने राज्य सीमा बनाते हैं, तो अरुणाचल प्रदेश, देखिए अरुणाचल प्रदेश, अरुणाचल प्रदेश के बाद क्या आता है, नागालैंड, हमने पहले अध्याय में पढ़ा था। ओके, दो, उसके बाद आएगा मणिपुर तीन, और ये हो गया चार। तो चार ही राज्य म्यन्मार से सीमा बना रहे हैं और चार ही राज्य बांग्लादेश से सीमा बना रहे हैं। ओके, एक महत्वपूर्ण नदी पूछते हैं, संकोश नदी। देखिए संकोश नदी के बारे में, संकोश नदी उत्तरी भूटान से निकलती है और ये असम और यहाँ बहती हुई असम और असम और पश्चिम बंगाल के बीच ये सीमा बनाती है। असम, पश्चिम बंगाल और असम के बीच सीमा बनाती है, उत्तरी भूटान से बहती है। और ये कौन सी नदी है? यस, संकोश नदी।